ये बात तो आपको अच्छे से पता होगा कि plot loan का डिमांड दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहा है। लोग जो है plot loan की तरफ home loan से भी ज़्यादा अट्रैक्ट हो रहे हैं, क्योंकि प्लॉट जो है लोग एक एसेट की तरह लेकर रखते हैं ताकि उनको भविष्य में काम आ सके। और आपको बता दें कि plot loan को एक अच्छा इन्वेस्टमेंट भी माना जाता है as compare to home loan. तो आज हम लोग समझने वाले हैं कि किस बैंक का plot loan आपको सस्ते ब्याज दर पर मिलेगा, हर बैंक का क्या क्या term and condition है। और आपको बता दूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आपका plot loan का कॉन्सेप्ट पूरी तरह से क्लियर होने वाला है। Plot loan कैसे अप्लाई करना है, क्या term and condition है, क्या क्या पेपर चाहिए होते हैं, जो लोग जॉब करते हैं या फिर जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए क्या अलग अलग term and condition है, हर एक चीज को आज हम लोग समझने जा रहे हैं। तो देखते हैं कि plot loan कैसे लेना है और क्या क्या आपको term and condition को follo karne पड़ेंगे। यहाँ जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ इसको ध्यान से समझिएगा। टोटल जो plot loan का ब्याज दर होता है उसको तीन भाग में डिवाइड कर दिया जाता है। मतलब अगर आप तीस लाख तक का लोन ले रहे हैं तो उसके लिए अलग ब्याज दर आपको पे करना पड़ेगा। वहीं अगर आप तीस लाख से ऊपर और पचहत्तर लाख तक का लोन ले रहे हैं उस कंडीशन में आपको अलग ब्याज दर देना पड़ता है। लेकिन अगर आप पचहत्तर लाख से ऊपर का लोन ले रहे हैं उस कंडीशन में आपके लिए ब्याज दर जो होता है वो डिफरेंट होता है। तो ध्यान से समझिए कि अलग अलग बैंकों का ब्याज दर क्या है plot loan के लिए, क्योंकि ये जानना बहुत ही जरूरी है। सबसे पहले आप ये देखिए कि अगर आप एसबीआई से plot loan लेते हैं उस कंडीशन में ब्याज दर जो है आठ पॉइंट पचास परसेंट से शुरू होता है और नौ पॉइंट पचासी परसेंट तक जाता है। मैटर नहीं करता कि आप पचहत्तर लाख तक का लोन ले रहे हैं या फिर तीस लाख तक का लोन ले रहे हैं, सभी में ब्याज दर जो है आपको आठ पॉइंट पचास परसेंट से स्टार्ट होकर नौ पॉइंट पचासी परसेंट तक ही जाएगा। दूसरा इंपॉर्टेंट बैंक है HDFC bank limited. HDFC में आठ पॉइंट पचहत्तर परसेंट से स्टार्ट हो जाता है, चाहे आप तीस लाख तक का लोन ले रहे हो चाहे आप पचहत्तर लाख से ऊपर का लोन ले रहे हो। और अगर आप एक्सिस बैंक से लोन लेते हैं तो आठ पॉइंट पचहत्तर परसेंट से लेके तेरह पॉइंट तीस परसेंट तक का ब्याज दर जो है आपको पे करना पड़ेगा। ये टोटली डिपेंड करेगा आपके सिबिल स्कोर पे। इसमें जो है अगर आप पचहत्तर लाख से ऊपर लेते हैं तो उस कंडीशन में नौ पॉइंट पैंसठ परसेंट तक आपका ब्याज दर जा सकता है। और वहीं अगर आप आईसीआईसीआई बैंक से लेते हैं तो इसका भी ब्याज दर आठ पॉइंट पचहत्तर परसेंट से स्टार्ट हो जाता है। डिपेंड नहीं करता कि आप पचहत्तर लाख का लोन ले रहे हो या फिर तीस लाख का ले रहे हो, सब में ब्याज दर जो है आठ पॉइंट पचहत्तर परसेंट से ही स्टार्ट होगा। अब ये देखिए कि Kotak Mahindra bank new generation का बैंक है, इसमें भी ब्याज दर आठ पॉइंट पचहत्तर परसेंट का ही लगता है। अगर आप पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस से लेते हैं, आपको बता दें कि पीएनबी में दो तरह से लोन मिलता है, एक पीएनबी home loan, एक मिलता है पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस से। मतलब दो अलग अलग कंपनी है, पीएनबी बैंक और PNB housing finance. Housing finance का लोन जो है आठ पॉइंट पचास परसेंट से स्टार्ट होता है और चौदह परसेंट तक जाता है। लेकिन अगर आप पचहत्तर लाख तक का लोन लेंगे, उससे अधिक का लोन लेंगे, उस कंडीशन में ग्यारह पॉइंट पैंतालीस परसेंट तक जाएगा। लेकिन अगर आप पंजाब नेशनल बैंक से लेते हैं तो आठ पॉइंट पचास परसेंट की जगह पर आपको आठ पॉइंट पैंतालीस।
परसेंट ही लोन लेना, लोन का इंटरेस्ट रेट लगेगा। तो अगर आप पीएनबी से लोन ले रहे हैं तो इस बात का पूरा तरह से ध्यान में रखिएगा कि आप पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस से लोन ले रहे हैं या फिर पीएनबी बैंक से ले रहे हैं। उसके बाद आपको बता दें बैंक ऑफ बड़ौदा का इंटरेस्ट रेट 8.40% से स्टार्ट हो जाता है, यूनियन बैंक का इंटरेस्ट रेट 8.35% से स्टार्ट हो जाता है, वहीं और आईडीएफसी बैंक का इंटरेस्ट रेट जो है 8.85% से स्टार्ट हो जाता है। ये भारत के वो प्रमुख बैंक थे जो plot loan पे आपको कम दरों पे ब्याज दर देता है। अब ये समझिए कि इसके लिए आपको loan to value ratio को समझना पड़ेगा और उसके बाद समझेंगे कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट पेपर्स हैं जो आपको लोन लेने के लिए जरूरी पड़ेंगे। loan to value ratio को आसान भाषा में समझिए। देखिए, जितना का आपका प्लॉट होता है उसका 80 से 90% वैल्यू का आपको जो है लोन मिल जाता है। मतलब अगर आपका प्लॉट का दाम जो है 100 रुपए है तो आपको बैंक जो है 80 से 90 रुपए लोन दे देती है और कहती है 10 से 15 रुपए आप अपने पॉकेट से लगाइए। अब loan to value ratio decide कैसे होता है, इस पे बहुत सारा फैक्टर डिपेंड करता है। सबसे पहला फैक्टर डिपेंड करता है कि आपका प्लॉट कहाँ है, शहर के अंदर है या फिर शहर के बाहर है। अगर शहर के अंदर है उस कंडीशन में आपको loan to value ratio जो है बहुत ही अच्छा मिल जाता है। उसके बाद ये भी डिपेंड करता है कि किस जगह पर है, आसपास घर है या नहीं है, मार्केट वैल्यू उसका क्या है, इसके ऊपर कोई केस वेस तो नहीं चल रहा। अगर केस वेस चल रहा होगा तो किसी भी हिसाब से लोन टू वैल्यू का बात ही नहीं आता, बैंक आपको लोन देने के लिए एग्री ही नहीं होगा। अगर आपका जमीन नगर निगम के अंदर आता है तो उस कंडीशन में आपको बता दें कि loan to value ratio जो है बहुत ही अच्छा मिल जाता है। आपका भी साल का इनकम देखा जाता है कि किस हिसाब से आपको लोन दिया जाए कि आप जल्दी से जल्दी चुका दो। आप ये समझिए कि plot loan जो आपको दिया जाता है वो 15 से 20 साल के लिए दिया जाता है। जैसे home loan आपको 30 साल के लिए दिया जाता है, लेकिन plot loan में 10 साल का कमी रखा जाता है। 10 साल में आपको 15 से 20 साल में आपको ये लोन चुकाना होता है। अब ये समझिए कि कौन plot loan ले सकता है और कौन लोग नहीं ले सकते हैं। plot loan का जो term and condition है उसमें सबसे पहला term and condition उम्र का ही रखा जाता है। 18 साल से ऊपर और 70 साल से कम का कोई भी व्यक्ति जो है वो plot loan ले सकता है। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज जो आपको समझना होगा कि plot loan में जो है कई बैंकों ने यह शर्त रखा है कि आपको plot loan लेने के कुछ समय बाद घर बनाना होगा। तो आप जिस भी बैंक से plot loan ले उसके सारे term and condition को जरूर समझ लीजिए। कहीं आपके पास ये शर्त तो नहीं दे दिया गया है कि आपको 5 साल के अंदर या फिर 10 साल के अंदर जो है प्लॉट लो, plot loan लेके घर बनाना होगा। कई बैंक जो है plot loan के साथ ही home loan भी देते हैं, मतलब आप plot loan भी ले सकते हैं और साथ में home loan भी ले सकते हैं। ये टोटली डिपेंड करेगा कि आपका सालाना इनकम क्या है। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज जो आपको समझना होगा कि plot loan लेने के बाद टोटल जो आप plot loan लेते हैं उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आपके पास आय का अच्छा साधन होना चाहिए। अगर आप ईएमआई पे कर सकते हो तो डिपेंड नहीं करता कि आप जॉब करते हो, बिजनेस करते हो, सभी को plot loan आसानी से मिल जाता है। उसके बाद सबसे कॉमन चीज जो आपको समझना है कि जितना प्राइवेट बैंक है, जैसे एचडीएफसी हो गया, आईसीआईसीआई हो गया, कोटक महिंद्रा बैंक हो गया, इनके सभी इंटरेस्ट रेट के अलावा जितने भी चार्जेज हैं उसको देख लीजिएगा। कई बार बैंक क्या करते हैं कि इंटरेस्ट रेट कम शो करते हैं और प्रोसेसिंग फीस वगैरह का फीस ज़्यादा बढ़ाकर ले लेते हैं, तो ये सब चीज़ें ध्यान में रख के plot loan लीजिएगा। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको समझना है कि plot loan में जो भी पेपर्स आपको जमा करने होंगे, अभी मैं आपको एक पेपर्स का लिस्ट दूंगा, उनमें जो लोग बिजनेस करते हैं उनको अपने बिजनेस का प्रूफ जमा करना पड़ता है और जो लोग जॉब करते हैं कम से कम एक साल से जॉब करता हुआ होना चाहिए, उनका सैलरी स्लिप जो है छः महीने का वो जमा करना पड़ेगा। अभी पेपर्स का लिस्ट बताता हूँ, वो पेपर आप रेडी रखिएगा plot loan लेने के लिए। सबसे इंपॉर्टेंट पेपर जो आपको जमा करना पड़ता है वो होता है आयु का प्रमाण पत्र। आयु के प्रमाण पत्र के लिए आप अपना टेंथ का सर्टिफिकेट जमा कर सकते हैं, स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट जमा कर सकते हैं, या फिर कोई भी पेपर जिसमें आपका डेट ऑफ बर्थ मेंशन किया हुआ हो आप वो जमा कर सकते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट पेपर होता है आय का प्रमाण पत्र। जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए तो ये आसान होता है, वो अपना सैलरी स्लिप जमा कर देते हैं, लेकिन जो लोग बिजनेस करते हैं उनको अपने खाता को जो है किसी चार्टर अकाउंटेंट से वेरीफाई करवा के जमा करना पड़ता है। उसके बाद रोजगार या फिर व्यवसाय का प्रमाण पत्र, जॉब करने वालों के लिए उनका आईडी कार्ड का कॉपी जो होता है वो ईजिली अवेलेबल होता है और वो जमा कर सकते हैं। लेकिन जो लोग बिजनेस करते हैं उनको जो है जीएसटी का पेपर जमा करना पड़ेगा या फिर फिजिकल बिजनेस का कोई प्रूफ जमा करना पड़ेगा, जैसे नगर निगम का वगैरह का पेपर होता है। उसके बाद पते का सबूत की बात करते हैं तो आप कोई भी यूटिलिटी बिल जमा कर सकते हैं, जैसे पानी का बिल हो गया, बिजली का बिल हो गया, टेलीफोन का बिल हो गया, गैस का बिल हो गया, कुछ भी जमा कर सकते हैं। लेकिन जो लोग बिजनेस करते हैं अब उनको अपने बिजनेस का अगर पते का प्रमाण पत्र देना हो तो वो अपने बिजनेस पे जो भी बिल आता है, जैसे टेलीफोन बिल हो गया, पानी का बिल हो गया, वो जमा कर सकते हैं। आपको बता दें कि ज़मीन संबंधी जो भी पेपर आपसे बैंक मांगेगा वो सारे पेपर जो है आपको देने पड़ेंगे। उसके बाद चौथा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, प्लॉट का लुकआउट, मतलब प्लॉट का जो आधिकारिक मंजूरी होता है, मंजूरी पेपर वगैरह जो होते हैं वो सारी चीज़ें जो है आपको जमा करना पड़ेगा। आपको बता दें कि जो भी इंपॉर्टेंट पेपर होता है, आप किस बैंक से लोन लेने वाले हैं, आप बैंक का नाम कमेंट कीजिएगा तो कोई भी specific पेपर जो उस बैंक में होगा वो हम आपको बता देंगे। plot loan से रिलेटेड आपके मन में कोई भी सवाल हो, चाहे आप एचडीएफसी से plot loan लेना चाहते हो, एसबीआई से plot loan लेना चाहते हो, तो आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसका जवाब जरूर दूंगा। हर बैंक से specific plot loan कैसे लेना है, जैसे एचडीएफसी से कैसे लेना है, कोटक महिंद्रा बैंक से कैसे लेना है, या फिर एसबीआई से plot loan कैसे लेना है, इन सभी पे भी डिटेल वीडियो बनाया है जिसका आपको home loan सेक्शन में मिल जाएगा वीडियो। आपको बता दें कि plot loan हो गया, home loan हो गया, कार लोन हो गया, लोन रिलेटेड आपके मन में कोई भी सवाल हो, कोई भी ब्याज दर पूछना हो, आप अपने स्टेट का नाम, आप अपने शहर का नाम कमेंट कीजिएगा तो मैं एक्यूरेटली आपके क्वेश्चन का जवाब दे पाऊंगा। हो सकता है कि plot loan से रिलेटेड, home loan से रिलेटेड सवाल का जवाब देने में थोड़ा समय लग जाए, लेकिन बिलीव कीजिए आपके हर कमेंट का रिप्लाई मैं जरूर करूंगा। अगर आपके मन में plot loan का रिलेटेड कोई सवाल हो तो कमेंट कीजिएगा और इस वीडियो को सेव करके रख लीजिए ताकि जब आप plot loan लेने जाइए तो उस समय आपके पास जो है एक प्रॉपर गाइड अवेलेबल हो, उस गाइड्स को समझ के आप plot loan ले सके। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे साथ बने रहिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।